दोस्तो realme 3 pro और redmi note 7 pro 15000 के नीचे no doubt best smart phones हैं और दोनों ही phone जो है बहुत ही अच्छे हैं अब बहुत सारे लोगों को confusion यह है कि redmi note 7 pro आपको अच्छी battery backup दे सकता है या फिर realme 3 pro आपको अच्छी battery backup देगा तो इसके लिए बहुत सारे लोग जो है comment कर रहे थे के battery draining test किजे तो हम लोगों ने दोस्तों यहाँ पर continue phone को use किया है और साथ ही हम लोगों ने heating test भी किया है कि phone दोनों में से कौन सा phone जो है ज्यादा heat हो रहा है और हम लोगों ने normal condition में यूज किया है room के वीतर सिर्फ पंखा चल रहा था मेरा और AC वगरे कुछ भी नहीं चल रहा था तो आज आज किस वीडियो को देखने बाद दूस्तों आपके सारे doubts क्लियर हो जाएंगे कि phone कौन सा ज्यादा heat होता है और किसमें आपको battery ज्यादा अच्छी देखने को मिल सकती है वीडियो स्टार्ट करने से पहले दूस्तों छोड़ा सा request है आप लोगों से अगर आपको वीडिय आपको लाइक जरूर कीजेगा और हमें motivate कीजेगा ताकि हम और भी future में इस तरह के वीडियो बनाते रहें दोस्तों दोनों फोन को हम लोगों ने 11 बजे से चलाना स्टार्ट किया 100 परसंट चार्ज था दोनों फोन में और सबसे पहले दोस्तों हम लोगों ने दोनों फोन म आपको दोस्तों हम लोगों लगातार एक गंटा पबजी खेलने के बाद दोस्तों हम लोगों ने देखा एक गंटा पबजी खेलने के बाद जो Redmi Note 7 Pro है उसकी बैटरी 80% हो गई थी और फोन का जो टेंपरेचर था दोस्तों वो 42.7 डिग्री तक पहुँच गया था उसके बाद अगर दोस्तों मैं बात गंटा खेलने के बाद जब हम लोगों ने फिर से दोबारा चेक किया तो Realme 3 Pro में हम लोगों को 71% बैटरी बची हुई मिली और फोन का जो टेंपरेचर है वो 41.7 डिग्री तक चला गया था उसके बाद दोस्तों हम लोगों ने Redmi Note 7 Pro को चेक किया तो Redmi Note 7 Pro में 70% बैटरी बची हुई थी और इसका जो टेंपरेचर था वो 43.7 डिग्री चला गया था तेर गंटा PUBG खेलने के बाद दोस्तों हम लोगों ने वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट की दोनों फोन में और तकरीबन एक गंटा तक हम लोगों ने वीडियो रिकॉर्डिंग चालू करके छोड़ दिया दोनों फोन में उसके बाद जब हम लोगों ने देखा एग गंटे बाद तो Realme 3 Pro में 52% चार्ज जो है बचा हुआ था और जो टेंपरेचर है वो 43.5 डिग्री चला गिया था उसके बाद हम लोगों ने Redmi Note 7 Pro में देखा तो Redmi Note 7 Pro में 52% यहाँ पे भी चार्ज बची हुई हमें मिली लेकिन जो था वो 41.4 डिग्री हो गया था तो यहाँ पे वीडियो रेकॉर्डिंग करने के टाइम में दोस्तो हम लोगों ने देखा जो Realme 3 Pro है वो थोड़ा सा ज्यादा हीट होड़ा है इसके बाद दोस्तो हम लोगों ने YouTube पे वीडियो प्ले किया और लगबग 2 घंटे तक डिग्री हो गया था वहीं पे Redmi Note 7 Pro में हम लोगों ने देखा के Redmi Note 7 Pro में 27% बैटरी बची हुई है और इसका जो टेंपरेचर है 40.5 डिग्री है तो यहाँ पी भी टेंपरेचर जो है लगबग सेम ही हम लोगों को देखने को मिला हीटिंग जो है लगबग सेम ही देखने को म और PUBG जो है लगबग लोगों ने 50 मिनिट तक खेला 50 मिनिट खेलने के बाद दोस्तो हम लोगों ने देखा कि Realme 3 Pro में 5% बैटरी बची हुई है और जो टेंपरेचर है वो 46 डिग्री चला गया है वहें पर जब Redmi Note 7 Pro में हम लोगों ने चेक किया दोस्तो तो Redmi Note 7 Pro में 7% बैटरी बची हुई थी और इसका जो टेंपरेचर है वो 47.7 डिग्री चला गया था तो Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro में जब भी मैं PUBG खेल रहा था तो टेंपरेचर जो है Redmi Note 7 Pro का हमेशा थोड़ा सा मुझे ज्यादा देखने को मिले और फोन जो है थोड़ा सा ज्यादा हीट हो रहा था बांकि दुस्तों फोन जो है दोनों ही हीट हो रहे थे और अगर आप कोई भी फोन इतनी देर तक यूज़ करेंगे तो फोन हीट होना ही है उसके बाद दुस्तों गेम को हम लोगों ने continue किया क्पर्प्स Gemeें हीट हे और एक घंटा चार मिनिट छालिस सेगंड के बाद रेडमी नोट सेवन प्रो पूरी तरह से डिस्चार्ज हो गया था हाला के रेडमी नोट सेवन प्रो में थोड़ी से बैटरी ज्यादा बची हुई थी लेकिन फिर भी ये पहले ही ओफ हो गया और एक घंटा पांच मिनेट 15 सेगंड के बाद देखा के रेडमी 3 प्रो जो है वो भी फुली डिस्चार्ज हो गया है तो हमारे टेस्ट में दोस्तों जब हम लोग ने कंटिन्यू यूज किया हे भी खुब यूज किया एक्स्ट्रीम लेबल पे तो रेडमी नोट सेवन प्रो और रियल मी 3 प्रो में दोनों में ही हम लोग को लगबग सेम ही बैटरी बैकप मिली थोड़ा सा रियल मी 3 प्रो ज तो अगर आप सोच रहे हैं कि Redmi Note 7 Pro में आपको ज़्यादा अच्छी बैटरी बैकप मिलेगी या फिर Realme 3 Pro में तो यहाँ पे आपको जो है लगबग सेमी बैटरी बैकप मिलने वाली है बहुत ज़्यादा फ़र्क जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा और अगर मैं बात दोस्तों फोन में दोनों में कोई दिक्कत नहीं है अगर आप कोई भी फोन को इतिनी देर तक यूज़ करेंगे तो हेटिंग इसो आपको देखने को मिलेगा ही तो यह था दोस्तों हमारा छोटा सा वीडियो Realme 3 Pro और Redmi Note 7 Pro के बैठरी ड्रेनिंग टेस्ट का उमीद है दोस्तों आपको पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, helpful लगे तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजेगा और अभी तक अगर आपने हमारे चनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्र झाल